हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में और मैं कुलदीप प्रसाद आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल क्रिकेट हेज में। जैसे कि दोस्तों India women's versus Bangladesh women's के बीच में थर्ड ओ डी आई मैच खेला जाने वाला है। पहला ओ डी आई मैच बांग्लादेश जीती थी और second O D I match Indian women's ने जीत हासिल की थी। थर्ड जो मैच होने वाला है दोस्तों Indian women's versus Bangladesh women's के बीच में, जो हमारी उसकी स्मॉल लीग होनी चाहिए और ये आई सी सी चैम्पियन ट्रॉफी का हिस्सा भी है। तो हम लोग का स्मॉल लीग में जो बेहतरीन टीम होनी चाहिए, जिससे कि मेरा जो अपोजिशन वाला रहेगा उससे मैं अपना बेहतरीन टीम बनाऊँ, उससे मैं अर्न कर पाऊँ। जैसे यहाँ पर जो भी टीम आपको मैं यहाँ पर प्रोवाइड कर रहा हूँ दोस्तों, तो वो आप स्मॉल लीग में आपको खेलना है, ग्रैंड लीग में ये टीम के साथ आप नहीं खेलिएगा। आप स्मॉल लीग में हेड टू हेड मुकाबले फाइव मेंबर का, टेन मेंबर का, उसमें खेलिएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट बना पाइएगा, क्योंकि ये फैंटेसी ऐप है। अपना एक स्ट्रेटेजिक प्लान के साथ खेलिएगा तभी आप प्रॉफिट बना पाइएगा। दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन में है निगार सुल्ताना, जो कि एक अच्छे विकेट कीपर का ऑप्शन हो जाती है बांग्लादेश वुमेन्स से। फिर सेकंड ऑप्शन है दोस्तों विकेट कीपर में आशिका भाटिया। आशिका भाटिया जो कि इंडियन वुमेन्स है और अच्छे खासे पॉइंट्स भी दिए हैं। अगर बात करें दोस्तों बैटिंग सेक्शन में, तो बैटिंग सेक्शन में जे रॉड्रिग्ज, स्मृति मंधाना और फरगाना हॉकियो जो हैं आपके तीन बैट्समैन सबसे अच्छे हो जाते हैं। बाकी मुर्शिदा खातून, प्रिया पुनिया, बहुत सारे ऐसे ऑप्शन हैं, सफाली वर्मा। तो ये सारे ऑप्शन को ना चूज करके ये तीन बैट्समैन को आप अपनी टीम में रख लीजिएगा, क्योंकि वो ओ डी आई मैच है तो बैट्समैन को आपको अपनी टीम में रखना ही चाहिए। और ऑलराउंडर को, खास करके ऑलराउंडर को रखिएगा तो बैटिंग और बॉलिंग से दोनों से पॉइंट्स आपको अच्छे खासे मिलेंगे। देविका वैद्या और अमनजोत कौर, दीप्ति शर्मा और हरमनप्रीत कौर, चार ऑलराउंडर आप टीम इंडिया से ले लीजिए, जो कि चारों में चारों तीन तो बॉलिंग करेंगे ही और तीन बैटिंग भी करने के लिए आपको ऑप्शन में मिल जाएगा। इसलिए बोलता हूँ स्नेहा राणा को आप ट्राई कर सकते हो दोस्तों, लेकिन उतना खास नहीं है, दूसरे प्लेयर को छोड़ भी नहीं सकते हैं क्योंकि वो तो अच्छे खासे परफॉर्मेंस करके भी देने वाले हैं, तो हम लोग कुछ रिस्क तो नहीं ले सकते हैं। स्मॉल लीग का खेल है, ट्रम्प कार्ड में यूज कर सकते हैं। बाकी यह मैच तो आपके लिए तो बांग्लादेश में खेला जाने वाला है और बांग्लादेश ने पहला ओ डी आई मैच जीता भी है, तो उसका भी हम लोग को ध्यान रखना पड़ेगा। मरूफा अख्तर और रबैया खातून जो है आपकी बांग्लादेश वुमेन से बॉलर हो जाती है। विकेट के ऊपर में दो हम लोग यहाँ पर चूज कर लिए हैं, निगार सुल्ताना और आशिका भाटिया। ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों देविका वैद्या, अमनजोत कौर, दीप्ति शर्मा और हरमनप्रीत कौर जो कि इंडियन टीम के कैप्टन है वुमेन्स की। और बैटिंग सेक्शन में दोस्तों रोड्रिग्ज, स्मृति मंधाना और फरगाना होकियो। ये हमारी फोर बाई सेवन का कॉम्बिनेशन बन रहा है दोस्तों। और यह मैच जो भी टीम जीतेगी वह ओ डी आई सीरीज मैच जीत जाएगी।
कैप्टन का सबसे अच्छा चॉइस बनता है दोस्तों रोड्रिग्ज, जो कि इंडियन वुमेन्स है, और वाइस कैप्टन का सबसे अच्छा चॉइस बनता है दोस्तों दीप्ति शर्मा, जो कि इंडियन वुमेन्स है। अगर बात करें दोस्तों अब टीम हम लोग को कहाँ पे लगानी है जिससे हम लोग प्रॉफिट ज़्यादा अर्न कर सकते हैं, तो दोस्तों मैं आपको यही सलाह दूंगा कि जहाँ भी आपको कम कमीशन मिले, कम कमीशन में आप वहाँ पर एंट्री कर पाएँ और प्रॉफिट ज़्यादा बना पाएँ, तो बहुत सारे ऐसे फैंटेसी ऐप हैं जहाँ पे आप खेल सकते हैं। जैसे कि आपको मैं बता देना चाहूँगा आप कैसे आप खेल सकते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा हेड टू हेड मुकाबले के लिए या सिर्फ टू नंबर निकालेगा। तो जिस तरह आपका बजट रहे, जितने आपके पास पैसे रहे, उसके सिर्फ टू परसेंट ही लगाइए गेम में। अगर आप हारते भी हैं तो अगला मैच में उसको कवर करके प्रॉफिट बना सकते हैं। एक थोड़ा यहाँ पे अपना स्ट्रेटेजिक प्लान के साथ खेलिए जिससे आपको प्रॉफिट बने, क्योंकि फैंटेसी ऐप है, फैंटेसी ऐप की दुनिया में अपना एक स्ट्रेटेजिक प्लान के साथ खेलिएगा तभी आप प्रॉफिट बना पाइएगा, नहीं तो हरदम आप लॉस में रहिएगा, जो कि इसका डार्क रियलिटी भी है, जो कि कोई आपको नहीं बताने वाला है, यही रियलिटी है। मैं फिर भी बोलता हूँ कि आपको फैंटेसी खेलना चाहिए, बट इस पर आप उतना फोकस मत कीजिए, क्योंकि फैंटेसी ऐप में टीम लगाने के बाद आप बार बार यहाँ पर देखने आइएगा। उससे अच्छा है कि अपना एक गेम प्लान बना लीजिए, बीच बीच में नहीं लास्ट में ही देखिए, मैच को पूरा देखिए, क्योंकि अगर आप फैंटेसी ऐप में अगर टीम लगाते हैं तो मैच को भी पूरा देखना पड़ता है। तो मैच को मत देखिए, जो भी मैं आपको टीम बता देता हूँ, अगर वो टीम से अगर आप जिस जो जो भी लीग को मैं खेलने बोलता हूँ वो लीग अगर आप खेलते हैं तो आप कंफर्म है कि आप टेन में से एट मैच आप ज़रूर जीतिएगा, दो मैच हार सकते हैं, क्योंकि फैंटेसी ऐप है, इसमें हार जीत तो लगी रहती है, लेकिन प्रॉफिट मैं आपको बना के दे सकता हूँ, क्योंकि जो मेरी टीम होती है वो प्रॉफिट में ही रहती है। जितना भी आप बारह अगर डेली अगर वीडियो मेरा देखते होंगे तो अगर लाइव प्रूफ चाहिए, पिछला में तो मैं बता चुका हूँ, मैं आप दिखा नहीं रहा हूँ, देखना चाहते हो अभी मैं प्रॉपर आपको दिखा दूँगा, क्योंकि जो आपकी टीम रहती है, मैं जो स्मॉल लीग में वहीं मैं खेलता हूँ जहाँ पर मेरा कमीशन कम लगता है। आप कौन से ऐप में फैंटेसी ऐप में खेलता हूँ, अगर आपको भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, वो भी मैं आपको मैं बता दूँगा कि इस फैंटेसी ऐप में खेलिए तो आप वहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो दोस्तों मैंने बता दिया कि आपको कहाँ पे खेलना है, किस तरह खेलना है और कौन सी टीम होने वाली है। लेकिन दोस्तों जो फाइनल टीम होगी दोस्तों आपको टॉस होने के बाद ही मिलेगी। टेलीग्राम के चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, टेलीग्राम आप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहीं पर फाइनल टीम आपको टॉस होने के बाद पिच रिपोर्ट के बाद ही वहां पर मिलती है। और इसका इंडिया वर्सेस वुमेंस का और बांग्लादेश वुमेंस के बीच में जो मैच खेला जाने वाला थर्ड ओ डी आई, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल एंड इम्पोर्टेंट होगी। तो अगर वीडियो से अगर आप कुछ सीखे होंगे तो वीडियो को भी ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।